एक कवम में लोग गणपती विसरजन के लिए जा रहे होते हैं एक बच्चा रोते हुए अपने पिता को उस चीज के लिए मना करता है पिता उसे समझाता है कि ये तो निवास है और वो सारे गणपती विसरजन के लिए चले जाते हैं बच्चे को इस बात से बहुत ठैस लगती है अगले दिन स्कूल जाते वक्त वो अपने दोस्तों को मना कर गणपती को पानी से निकाल कर एक पेड़ के नीचे रख देते हैं वो रोज उसकी पूझा करते हैं एक दिन उस लड़के की मा को शक होता है और वो उससे पूछती है कि नड़ू का डिपा कहा गया बहुत पूछने पर लड़का सच्ची बात बता देता है और बहुत डाट खाता है तब उसके पीता आते हैं और मा को रोकते हैं और उन्हें अपनी कल्दी का एहसास होता है